नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूं आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो दोस्तों, ये हफ्ता काफी अच्छा बीता है और काफी कुछ सिखाया है अहिल्या देवी ने। जी हाँ दोस्तों, जरूर कहूंगी मैंने तो बहुत कुछ सीखा है और हर वीडियो में भी मैं एंड में ये बात आपसे शेयर करती ही करती हूँ। तो जिस तरह अहिल्या देवी औरतों के लिए काम कर रही हैं, जिस तरह अहिल्या देवी उद्योग को आगे बढ़ाने की बात कर रही हैं, नई सोच की बात कर रही हैं, तो ये सब चीजें हमें भी बहुत कुछ कहती हैं अगर हम उन्हें समझना चाहें, अगर हम उन्हें सुनना चाहें। तो मैंने जो सुना, मैंने जो समझा, आपके साथ शेयर किया। अब आपकी बारी है, आपके कमेंट्स की बारी है, आपके प्यार की बारी है जो आपने चैनल पे भेजा है और comment सेक्शन में भेजा है, उसी के बारे में चर्चा करते हैं। कुछ मेरी तरफ से भी, अपनी तरफ से मैं अपनी बात कहूंगी, रखूंगी, उसके ऊपर भी आप अपने comment कर सकते हैं। आपके लिए ही है ये comment सेक्शन। चलिए शुरू करते हैं सिलसिला, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो सबसे पहले मैं comment पढ़ूंगी गोपाल अग्रवाल जी का। ये थोड़े से नाराज हैं गौतमा जी से, तो इन्होंने अपना comment भेजा है। मैं अगर मल्हार राव की जगह होता तो गौतमा को रोजाना सजा देता, क्योंकि गौतमा महारानी के बनने के लायक नहीं है, जो प्रजा के बारे में नहीं सोचती है, केवल गहने पहनना और घर के काम करना ही चाहती है, इसीलिए वो अहिल्या को घरेलू काम में ही उलझाना चाहती है। यही महारानी की घटिया सोच है, बल्कि महारानी को आजीवन कारावास की सजा देता और कोशिश ये करता कारावास में ज्यादा से ज्यादा जिंदा रखा जाए। इतिहास कभी भी गौतमा को क्षमा करेगा, क्योंकि गौतमा ने प्रजा के कल्याण और भविष्य योजना में रोड़ा अटकाने की कोशिश की है। गोपाल अग्रवाल जी, आपके comment में काफी गुस्सा है गौतमा के बारे में। तो मैंने बहुत बार अपनी वीडियो में भी कहा है और हमेशा ये बात कहती हूँ, क्योंकि एक तो जो ये रोल प्ले कर रही हैं गौतमा का, उनकी मैं ढेर सारी तारीफ करूंगी, क्योंकि यही होती है एक्टिंग, यही होता है करेक्टर में आ जाना। जिस तरह से उनको कहा जा रहा है उस तरह से वो करती हैं और बिल्कुल सही करती हैं, इसलिए ऐसे कमेंट्स आते हैं। अभी यहाँ पे ये सीरियल जो है इतिहास पे बेस्ड है, हिस्ट्री पे बेस्ड है और काफी कुछ हिस्ट्री से रिलेटेड भी होता है, मगर कुछ drama क्रिएट करने के लिए चीजें जो है की जाती हैं। मैंने पहले भी बहुत बार कहा है। तो क्योंकि सीरियल जो है आपको दिखाए जाते हैं और उससे आप एनकरेज होते हैं और आप आगे भी उसको जानना चाहते हैं। जो फायदा इस सीरियल से हो रहा है कि लोगों की क्यूरियोसिटी बढ़ रही है अहिल्या देवी के बारे में और और जानने की, इसके लिए हमें थैंकफुल होना चाहिए। बाकी जो आपने कहा है गौतमा के बारे में, इसके बारे में और भी आगे कमेंट्स हैं गोपाल जी, मगर मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगी कि गौतमा जो है जिस तरह से वो करती है वो बाकी रानियों से तो बेटर है।
है ना, क्योंकि वो जिस तरह से उन्होंने मल्हार सरकार का साथ दिया है, क्योंकि अभी अहिल्या देवी आई है, अहिल्या उनकी जिंदगी में आई है, उसके बाद उनका थोड़ा सा पॉजेसिवनेस बढ़ गया है, जिसकी वजह से ये चीजें आती हैं। बाकी इसमें मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, कोई भी किसी तरह की भी, क्योंकि आपने कहा है शुरू में ही कि अगर मैं मल्हार राव की जगह पे होता, और हर इंसान की अपनी एक सोच है, अपनी एक जो है लाइफ के बारे में सोचना या किसी ऐसी सोच के बारे में जो कि गौतमा की सोच है उसके बारे में खुद सोचना अलग होती है। तो आपने अपनी बात कही है कि आप होते तो आप ये ये चीजें करते, मगर मल्हार राव होलकर बहुत प्यार करते हैं गौतमा से, जो हम सीरियल में भी देख रहे हैं और वैसे भी, और इसीलिए वो हमेशा गौतमा को और इस तरह से हैंडल करते हैं, इस तरह से उनसे बात करते हैं कि गौतमा को गुस्सा ना आए, गौतमा नाराज ना हो, क्योंकि वो गौतमा को दुखी नहीं देख सकते हैं। तो ये मल्हार राव होलकर का प्यार है। तो thank you so much Gopal ji आपके comment के लिए। अगला comment है यामी कदम का। यामी कदम जी लिखती है, अंजू जी मुझे एक बात नहीं समझ आती है कि कोई भी पति अपनी पत्नी की हार पर कैसे मुस्कुरा सकता है। मैं खंडेराव के बारे में बात कर रही हूँ। खंडेराव तो अहिल्या से कितना प्यार करता है, अहिल्या को समझाते हैं, फिर खंडेराव कैसे अहिल्या की हार पर मुस्कुरा सकते हैं, ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी। यामी कदम। तो यामी जी, आपने जिस वीडियो पे comment डाला है उस वीडियो में एक फीलिंग की बात मैंने की है, और उस फीलिंग में जो मैंने कुछ एग्जाम्पल्स भी दी हैं कि कैसे हम लोग उनको फील करते हैं, बहन भाई हो या कोई भी हो, जब आपस में होते हैं तो कैसे होता है जब हमारी चीज़ रिजेक्ट होती है और दूसरे की भी रिजेक्ट होती है तो एक हल्की सी खुशी फील होती है, और वही होता है कि दूसरे की हार पे इंजॉय होता है, चाहे वो छोटी सी हार हो। ऐसे ही मैंने वीडियो में भी बोला है। बाकी आपको भी वैसा ही फील हुआ है, ये सोच के अच्छा लगा मुझे। बट खंडेराव का जो अहिल्या के लिए प्यार है वो हम देख ही रहे हैं, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है जो पीड़ा वाली वीडियो है। तो डेफिनेटली ये जो अप्स एंड डाउन्स हैं वो रिलेशनशिप में आते ही आते हैं, और हम लोग जो काम करते हैं, जो वीडियोस बनाते हैं, वो उन्हीं एपिसोड्स पे बनाते हैं जो एपिसोड जो छाप हमारे ऊपर छोड़ के जाती है, तो वैसा ही ऑडियंस पे भी छाप छोड़ती है, इसलिए आपके comment भी आते हैं। तो दूसरी बात यामी जी, मैं ये कहना चाहूंगी आपके comment के जरिए कि बहुत सारे कमेंट्स होते हैं Hungry spirits के आ, उसमें comment सेक्शन में, तो हम एक ही तरह के comment जो है बार बार नहीं लेके आ सकते, तो उनमें से सिलेक्टेड कमेंट्स होते हैं, और हम चाहते हैं कि हर किसी व्यूअर को ये मौका मिले हमारे comment सेक्शन में आने का, उनका comment हम पढ़ें। तो जो हमारी टीम है जो comment सेलेक्ट करती है वो भी इसकी बहुत बड़ी जो है अपना काम बहुत अच्छे से करती है।
तो डेफिनेटली आपका comment हम शामिल करते हैं। आपको पता होगा कि आपको तो हम स्पेशली आपका वॉइस ओवर भी शामिल करते थे, तो ये शिकायत आप बार बार मत कीजिए कि आपका comment हमने शामिल नहीं किया। अगर किसी एपिसोड में comment मिस होता है तो दिल पे मत लीजिए, खुश रहा कीजिए। तो यही कहना है मुझे यामी जी आपसे भी, और और भी लोग जो इस बात को लेके थोड़ा फील कर जाते हैं कि comment नहीं आया है, हमारा comment शामिल नहीं किया है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे अगला comment है हमारा ध्वनिका जोशी जी का। तो आ, पहली बात तो ध्वनिका जी, मैं आ, शायद आ, आपका नाम I think मैंने सही से प्रोनाउंस किया है जो स्पेलिंग के हिसाब से, तो अगर उसमें कुछ लगे आपको कि अच्छे से प्रोनाउंस नहीं हुआ है, उसके लिए मैं पहले से आपको सॉरी बोलती हूँ। तो आपने दो बहुत अच्छे अच्छे बढ़िया बढ़िया comment लिखे हैं, मैंने इसलिए भी शामिल किया, जबकि इतने लंबे कमेंट्स शामिल करना थोड़ा मुश्किल होता है, मगर फिर भी मैंने आपके पहले comment में से कुछ लाइनें ली हैं और बाकी comment में पूरा लिया है, बट उसमें से पढ़ूंगी मैं कुछ लाइनें, इसलिए इस बात का बिल्कुल बुरा मत मानिएगा क्योंकि आपका comment अच्छा है और मैं हमेशा हमेशा जो डिग्निटी के साथ, जो रिस्पेक्ट के साथ क्रिटिसाइज करते हैं, मैं उनको welcome करती हूँ। और आप लोग जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं हमेशा कहती हूँ कि डिसएग्री होना अच्छी बात है, डिसरिस्पेक्टफुल होना is not good. तो इसी नोट पे मैं आपका comment पढ़ती हूँ। तो आपने काफ़ी नॉलेज भी दी है इसके ज़रिए। तो आपका comment है, I would like to request you to please put a verbal disclaimer before the start of the video stating the is truly for character of the show and not the real historical character. तो ये आपके पहले comment की लाइनें हैं जिसको मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगी, क्योंकि इसमें Disclaimer की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डेफिनेटली हम लोग वीडियो जो बनाते हैं वो शो के ही हिसाब से बनाते हैं। अगर हिस्ट्री के हिसाब से बनाना होता तो हमें शो देखने की ज़रूरत ही नहीं थी। तो ये शो जो है, जैसे मैंने पहले भी बोला है, इसने ही हमें इनकरेज किया है कि हम हिस्ट्री से और ज़्यादा जुड़े, हम हिस्ट्री को और ज़्यादा पढ़ें। तो ये मेरे लिए बहुत अप्रिशिएबल काम है सोनी टीवी का, जिन्होंने ये शो शुरू किया है। बाकी जो शुरू करते हैं, जो बनाते हैं, कुछ गलतियां भी होती हैं, जैसे हमसे भी होती हैं, सबसे होती हैं, मगर जो कोशिश कर रहे हैं ना, उनकी कोशिश में जैसे आपने बहुत प्यार से comment भेजा है ना, वो मज़ा आया। आगे आपने बहुत कुछ बताया है, वो भी मैं पढ़ूंगी, मगर डेफिनेटली मैं ये चीज़ ज़रूर कहूँगी आपसे भी और सबसे कि जो हम सीरियल पे बना रहे हैं वीडियोस, वो सिर्फ सीरियल के बेस पे है, हिस्ट्री के बेस पे जितना हमें सीरियल से पता चलता है उसी के ऊपर हम बना रहे हैं, और ये फ्रॉम the day one से ऐसा ही है। और इसीलिए हम आप सबके कमेंट्स को जो है अप्रिशिएट करते हैं कि आप भी उसके ऊपर comment करते हैं और कुछ लोग उसमें और ज़्यादा हमें नॉलेज देते हैं जो हिस्ट्री से रिलेटेड है। बाकी आपका सुझाव हमें बहुत अच्छा लगा, हम अपने वीडियोस में इस Disclaimer को ज़रूर ऐड करेंगे। Thank you so much. आगे आपने गौतमा के बारे में लिखा है कि she brought up Ahilya and the love, care and affection for all those eight year can not be fake. तो फेक तो मैंने कहीं पे भी नहीं बोला, फेक नहीं है गौतमा, गौतमा फेक हो ही नहीं सकती, क्योंकि जो अपने एक्सप्रेशंस को जो अंदर आते हैं उनको छुपा नहीं सकता, वो फेक नहीं होता है। हाँ, कई बार बुरा लग सकता है तो, मगर जो आपने आठ साल से जो बोला है कि अफेक्शन और वो केयर, तो केयर एंड अफेक्शन है उनके अंदर, उसमें कोई डिनाई नहीं है। मगर जिस तरह उन्होंने अहिल्या को आठ साल जो संभाला और उन्होंने जिस तरह से हमने टीवी सीरियल में सीरियल में देखा है कि कितनी ज्यादा हार्श थी वो अहिल्या के लिए, कितनी ज्यादा उन्होंने उसको पनिशमेंट दी है, छोटे-छोटे हाथों से हल्दी कूटना, है ना, छोटे-छोटे हाथों से इतना सारा काम करना, है ना, क्या एक माँ करवा सकती है? मैं नहीं समझती कि करवा सकती है, क्योंकि इन्हीं बातों के लिए गौतमा के करैक्टर को आज सब लोग जो भी ये सीरियल देखते हैं ऐसे देख रहे हैं। मैंने इसी सीरियल से ही देखा है, हिस्ट्री में मैंने नहीं देखा है, मगर ये जो सीरियल में देख के हम वीडियो बनाते हैं उसी के हिसाब से बनाते हैं, और उसके हिसाब से जिस तरह गौतमा ने किया है, अहिल्या को आगे बढ़ाया है, उनका शुरू से ही मानना था गौतमा का कि अहिल्या को वो स्ट्रांग बनाना चाहती हैं। तो जो स्ट्रांग बनाना चाहती हैं उसके लिए जो एज चाहिए, जिस तरह से चाहिए, और इससे पहले कि उसको समझें कि अहिल्या की क्या है, खूबियां क्या हैं, और जो अहिल्या की शादी से पहले था वो भी हमने देखा, जब शिव मंदिर की जगह अहिल्या ने कुआं खुदवाने की बात की थी, जो शिला रखना था, कुछ ऐसा सीन था शुरू के एपिसोड में जब छोटी थी अहिल्या, तब भी गौतमा को बुरा लगा था। तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी ईगो का इश्यू है, मैं आपको बताऊं, है ना। तो आ, पता नहीं आप मेरी बात से सहमत होंगे नहीं होंगे, बट मैं अपनी बात जरूर रखूंगी, क्योंकि गौतमा अहिल्या, अहिल्या गौतमा की पसंद नहीं थी जो हमने सीरियल में देखा, तो उसके हिसाब से अहिल्या उसके बेटे की बहू बन के आती है, और जब बेटे को स्ट्रांग बनाना है तब बेटे को स्ट्रांग नहीं बना रही है, बल्कि अहिल्या को डाउन कर रही है। तो ये चीजें लोगों ने देखी हैं, ये चीजें हमने देखी हैं, उसी के ऊपर हमने वीडियो बनाया है जो कि यही कहता है जो हमने कहा है। तो आगे आपने लिखा है Holkar family image is at stake, but when she cried that people are insulting Ahilya, this was not just for Choti Rani. Moreover, Choti Rani and Ahilya both are the same. She felt bad because her sun-, Sunwai got insulted, and the reason she said Choti Rani because for the Praja she is the future queen. तो बिल्कुल आपने जो लिखा है सही है, इसमें कोई गलत नहीं है, मगर यहाँ पे जो हमने देखा, जो हम देखते आ रहे हैं, क्या मैंने वीडियो में भी बोला है, आ, बोलना पड़ रहा है वापस से कि मैंने बोला उसमें कि क्या जब वो खुद अहिल्या को ऐसे सुनाती है बातें तो क्या तब अहिल्या फ्यूचर रानी नहीं होती है? क्या वो नहीं होती है, अ, जो, अ, छोटी रानी?
और अहिल्या देवी जिस तरह से चीजों को लेती है वो अहिल्या देवी का बहुत बड़ा हार्ट है। आज जिस तरह के कमेंट्स मैं पढ़ती हूँ अपने सेक्शन पे, पहले कभी ऐसे कमेंट्स आते नहीं थे, क्योंकि पहले अच्छे वाले फॉलोअर्स थे जो अहिल्या देवी से सीखते थे। अभी सीखने वाले नहीं हैं, अभी सिर्फ शोर मचाने वाले हैं। मैं आपकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं उनकी बात कर रही हूँ। आपने भी comment सेक्शन में बहुत कुछ पढ़ा होगा, मगर आप जिस डिग्निटी से आपने comment लिखा है, जिस रिस्पेक्ट से आपने लिखा है, चाहे उससे मैं सहमत हूँ चाहे मैं नहीं सहमत हूँ, मगर मैं आपको अप्रिशिएट जरूर करूंगी। और इस पॉइंट पे जो आपने लिखा कि छोटी रानी और अहिल्या both are the same, yes they are same, but not in the eyes of Gautama. प्रजा के लिए वो छोटी रानी है। जब छोटी रानी, जो मल्हार सरकार ने कहा कि इतनी बड़ी एग्जाम्पल सेट कर रही है प्रजा के सामने कि छोटा बड़ा क्या होता है, राजा और प्रजा। कई बार मैंने अपने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि राजा तो प्रजा का नौकर होता है, जो प्रजा की सेवा करता है। तो ये चीजें ही मल्हार सरकार गौतमा को समझाना चाहते हैं। तो यहाँ पे अगर, अ, अहिल्या जा रही है डोर टू डोर अपनी बात समझाने के लिए, तो वहां पे होलकर फैमिली को कैसे नीचा हो गया, कैसे नीचा दिखा दिया? वो तो ऊपर उठा रही है ना। अगर आपको नहीं याद तो अहिल्या ने जब बचपन में उपले बेचे थे, आपको याद होगा, डेफिनेटली आप सीरियल फॉलो करती हैं या फिर आपने सिर्फ हिस्ट्री के हिसाब से comment किया तो मुझे नहीं पता, बट जो बचपन में इसी सीरियल में जो होलकर फैमिली जिसके बारे में, अ, बोल रही है गौतमा कि स्टेक पे डाल दिया, उसी ने ये अपना, अ, सारजा के घर जाके, सारजा के गांव में खुद उपले की टोकरी लेके उपले बेचे थे। और जब गौतमा गुस्से में तमतमाती हुई वहां पे पहुंची थी, वहां पे होलकर फैमिली की जय जयकार हो रही थी because of अहिल्या। अभी तो बात कर रही है जाके सिर्फ, अभी तो आत्मनिर्भरता की बात कर रही है। तो ये गौतमा के सामने का किस्सा है। तो गौतमा उस किस्से को भूल के अब होलकर फैमिली के बारे में इतनी ज्यादा चिंतित हो रही है और अहिल्या के बारे में सोच रही है कि वो डाउन कर रही है, तो ये तो थोड़ा मैच नहीं करता है। इसलिए ये क-, जो मेरा वीडियो था, क्योंकि ये जो मैं बनाती हूँ, मैं बार-बार आपको इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं सीरियल के बेस पे बनाती हूँ और सीरियल के बेस पे बनाती हूँ, और इसलिए मैं अप्रिशिएट भी करती हूँ सीरियल को, चाहे कई बार गलत भी जाता है। मगर अब ज-, जब हम और आप बात कर रहे हैं, आपने comment किया, मैं उस पर चर्चा कर रही हूँ, it is because of this serial Punyashlok Ahilyabai, it is because this video which I put. तो ये मेरा कहना है। आगे आपने लिखा है, and the most important thing here Ahilya's mother Sushila Bai is equally orthodox. If she would at be at Gautama Bai place, she would have done the same thing, but people would not doubt her love because she is mother and not mother-in-law. Irony that in a, in, in a country like India, where Lord Krishna is remembered with foster mother's name, we can't understand the love and care of a foster mother. And here Gautama Bai Sahib, along with her being Ahilya's mother-in-law, she is her foster mother who bro-, uh, brought her up which people conveniently forget. तो आपने बार बार ब्रॉट हर अप लिखा है, तो प्लीज आप देखिए जो सीरियल में दिखाया गया है। मैं हिस्ट्री की बात इसलिए नहीं करूंगी कि हिस्ट्री में शॉर्ट में होता है, सीरियल में जो उन्होंने दिखाया है उसके ऊपर वीडियोस हैं, तो आप देखिए उसमें कि बचपन से लेके अभी तक गौतमा और अहिल्या के जो जो भी सीन है आप प्लीज देखिए। और आपने सुशीला बाई के बारे में बात की है, तो सुशीला बाई यस ऑर्थोडॉक्स थी, यस वो भी उस तरह की औरतों की ही तरह ही थी जो उस समय में औरतों की सोच होती है, मगर सुशीला कभी अहिल्या को ऐसी सजाएं नहीं देगी, कभी अहिल्या को इस तरह जो गौतमा ने अहिल्या को टॉर्चर किया बचपन में भी और बाद में भी। अहिल्या को उसने एक टाइम पे तो यूज भी किया, जो मल्हार होलकर ने भी कहा, जो मल्हार सरकार है उन्होंने भी कहा कि जब कोई नहीं था तब अहिल्या को उन्होंने राजकाज के काम करने के लिए अलाउ कर दिया, क्योंकि वहां पे खंडेराव नहीं था। खंडेराव सात साल के ही बाहर गए थे, क्योंकि वहां पे कोई नहीं था। होलकर जो उनका चार लोगों की जो फैमिली है, मल्हार सरकार, गौतमा, खंडेराव और अहिल्या, तब उन्होंने कहा कि गद्दी पे बैठने की इजाजत दे दी और पूरा सपोर्ट किया अहिल्या को, है ना। तो वो गौतमा, और जब खंडेराव आ गया तो वो अहिल्या को राजकाज देखने भी नहीं दे रही है, बात भी नहीं करने दे रही है। तो ये कौन सी गौतमा है? I understand history में होगा, I understand, मैंने नहीं पढ़ी है हिस्ट्री, मैं सिर्फ सीरियल देख रही हूँ, मेरे जैसे बहुत सारे लोग सिर्फ सीरियल देख रहे हैं, है ना। तो ये जो सीरियल देख के हम लोग बात कर रहे हैं उसी की वीडियो बनाते हैं। और जो कृष्ण की बात कर रहे हो, भगवान कृष्ण की आप बात कर रहे हो, तो जो उनकी मदर थी जिनके बारे में हमने सुना है, हमने देखा है, सीरियल्स में भी देखा है, अपने पेरेंट्स से भी सुना है, तो कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। तो ये जो आपने कहा है, जो आपने लिखा है, जो आपने कहा है कि जो गौतमा है वो भी तो उसकी फोस्टर मदर ही तो है, है ना। तो अगर फोस्टर मदर भी होती तो भी ऐसा करती तो उसको ऐसे ही कहा जाता। कहाँ कृष्ण भगवान की एग्जाम्पल, कहाँ गौतमा। तो थोड़ा सा है मुझे, तो, क्योंकि मैं बार बार इसीलिए आपको बोल रही हूँ क्योंकि आपने काफ़ी पहले comment में लिखा है हिस्ट्री के बारे में आपकी नॉलेज नहीं है ये। हाँ डेफिनेटली मैं मैं तो सीरियल देख रही हूँ ना, मैं सीरियल का रिव्यू कर रही हूँ और सीरियल के थ्रू ही अपनी बात कह रही हूँ। तो I hope मैंने काफ़ी क्लियर कर लिया, क्योंकि इससे ज़्यादा मैं क्लैरिटी नहीं दे सकती हूँ, क्योंकि आपका comment इतना अच्छा और लंबा था और मुझे लगा कि ज़रूर शामिल होना चाहिए। तो thank you so much. तो अगला comment है दोस्तों मानवी ढीमरी का। ये बहुत दिनों बाद जागी है और जागी भी क्या है वो मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। इन्होंने मेरी कंप्लेन की है, इन्होंने लिखा है मैंने आपकी कंप्लेन शो के क्रिएटिव टीम तक पहुंचा दी है, अभी अभी टाइम है, सुधर जाओ, बुढ़ापे में लट पड़ेगी, अच्छा नहीं लगेगा। पहली बात तो मैंने मानवी ढीमरी एंड उनकी टीम के बहुत सारे कमेंट्स पढ़े हैं। जब मैं इनके कमेंट्स पढ़े तो मैं, मुझे हंसी आई, हंसी इसलिए आई दोस्तों क्योंकि सबसे पहली बात कि ये सीरियल फॉलो कर रहे हैं अहिल्या देवी का। अहिल्या देवी को कोई भी जब कोई बात कहता था, चाहे उसको पसंद आए चाहे उसको ना पसंद आए, वो कभी डिसरिस्पेक्टफुल नहीं होती थी, चाहे वो प्रजा के लोग हों चाहे वो उनके अपने लोग हों, वो बहुत रिस्पेक्टफुली अपनी बात कहती थी। मगर यहाँ पे मानवी डिमरी एंड टीम कौन सी भाषा यूज करती है, मैं comment में comment नहीं ले पाई क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स हैं इनके कि ये बुढ़ापे की, ये तो इन्हीं के comment को मैंने पढ़ा है, बुढ़ापे में लट पड़ेगी तो अच्छा नहीं होगा। पहली बात तो इस comment के जरिए आप दूसरे को एज शेमिंग कर रहे हो, कंप्लेन तो आपकी होनी चाहिए, है ना। बाकी आपने कंप्लेन की है, प्लीज़ कीजिए, thank you so much हमारी आवाज़ क्रिएटिव टीम तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि क्रिएटिव टीम अपना काम कर रही है, हम अपना काम कर रहे हैं। हम तो क्रिएटिव टीम की हेल्प ही कर रहे हैं क्योंकि हम सीरियल के हिसाब से बोल रहे हैं। और फिर मानवी डिमरी एंड उनकी जो टीम है बहुत सारी आईडीज से, वो टीम क्या क्या कहती है मैं आपको बताऊं, हगने जैसे शब्द यूज करती है। <laughs> मतलब मैं अभी ये बोल रही हूँ तो बोलना पड़ रहा है, है ना, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है क्योंकि ये, और ऊपर से अभी आ, काफ़ी सारे कमेंट्स मैंने इनके पढ़े हैं, मैं बताना चाहती हूँ कि मैंने पढ़े हैं। मैं आ, ये कमेंट्स को इग्नोर भी कर सकती थी, मगर इग्नोर क्यों करना? हम इंसान हैं, हम हर चीज़ को हमें लेना आना चाहिए, criticism और बाकी चीज़ें भी, है ना। बट यहाँ पे सिर्फ ये है कि जो आप लिख रहे हो आप खुद भी नहीं पढ़ सकते हो दोबारा। क्या आप किसी के लिए भी ऐसा कैसे लिख सकते हो? मुझे तो हैरानी होती है, क्योंकि ऐसे शब्द यूज करना, फिर ये comment video डालेंगे, फिर ये अपना वो निकालेंगे, ये ऐसा, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मुझे याद भी नहीं है ज़्यादा। बट डेफिनेटली मुझे लगता है कि मानवी ढीमरी को मैं बहुत रिस्पेक्ट करती थी, है ना, क्योंकि मुझे लगता था कि ये सीरियल में पहले इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स भेजे, काफ़ी कमेंट्स में हमें कुछ सीखने को भी मिला, मगर अब लग रहा है कि नहीं, गलती हो गई हमसे। बस अब दुआ करेंगे कि आप खुश रहिए, आपको हमारे वीडियोस देखने हैं प्लीज़ देखिए, आपको comment करने हैं प्लीज़ कीजिए, हम आपको बिल्कुल ब्लॉक नहीं करेंगे, आपके कमेंट्स को पढ़ेंगे, है ना, और उनसे जो हमें लगा सीखेंगे। बाकी जहाँ पे हमें लगा ऐसे शब्द, एज शेमिंग आप कर रहे हो, बुढ़ापे में यो जो भी शब्द आप यूज़ कर रहे हो, आपको तो बल्कि अप्रिशिएट करना चाहिए कि कोई बुढ़ापे में इतनी मेहनत कर रहा है, मगर नहीं। <laughs> चलिए आपकी मर्जी है मानवी जी, और thank you कहूँगी कि आप आ, फिर भी हमारे वीडियोस देखते हैं, आपको पसंद तो नहीं आते हैं मगर फिर भी आप मेहनत करते हैं, वीडियो देखते हैं, comment करते हैं और अपने फ्रेंड्स से भी कमेंट्स करवाते हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे एम एल कुमार जी का comment पढ़ती हूँ। ये लिखते हैं, गुन्नू जी का अपने को तुक्कू जी के साथ मुकाबला करना और तुक्कू जी को भड़काना, वो भी अहिल्या के खिलाफ, जो उसकी बीबी रकमा भी कर सकी नहीं कर सकी, एक बेहुदा एवं वाहियात सोच है। बिल्कुल सही बात है। तो मगर एम एल कुमार जी, प्रॉब्लम क्या है ना कि अब तुक्कू जी जो हैं जैसे हैं वो सबको पता है, मगर अब गुन्नू जी का क्या है ना कि वो अब कैसे भी करके चीजों को अपने हक में करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि चाहे दीवार सख्त है, चाहे दीवार कम सख्त है या बिल्कुल पोपली है, मगर मुझे कोशिश करते रहना चाहिए। और आपने बिल्कुल सही कहा है, मैंने भी कहा था जब रकमा की बात नहीं सुनी, रकमा तो आज नहीं पहले से कहती आ रही है जो तुक्कू जी की, तो वो गुन्नू जी की बात क्यों सुनेंगे, मगर गुन्नू जी भी वही है कि ट्राई करते रहेंगे। तो थैंक यू सो मच. आपके काफ़ी सारे कमेंट्स होते हैं एम एल कुमार जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, मगर मैं आपका एक ही comment ले पाई, थैंक यू सो मच. अगला comment है मीरा का, ये लिखती हैं आपकी आवाज़ बहुत ही अच्छी है। Thank you so much Meera ji आवाज़ की तारीफ करने के लिए, और मैं उम्मीद करती हूँ आगे आप मेरे वीडियोस पे भी जो मैं बोलती हूँ उसके ऊपर भी आप कुछ कहें। Thank you so much. अगला comment है गुलशन शर्मा का, ये लिखते हैं Gautama is such a foolish lady who does not understand Ahilya. Good lesson given by Tukuji. I think MR should, MR means Malhar Rao, should keep away all except Tukuji, Ahilya and Ganguba while discussing uh, the things about Malwa. तो गौतमा के बारे में लिखा है आपने, वो आ, आ, कह सकते हैं कि अपने पुत्र प्रेम में बहुत ज़्यादा जा चुकी है, यानी कि पोजेसिवनेस उनकी बढ़ चुकी है और वो अपने बेटे के आगे किसी को नहीं देखती है, इसीलिए वो अहिल्या को अंडरस्टैंड करते हुए भी नहीं अंडरस्टैंड करती है। तो ये चीज़ है। बाकी जो लेसन जो तुक्कू जी ने दिया है बहुत रिस्पेक्टफुली दिया है, और जो बोला है तुक्कू जी ने बहुत सही बोला है, और ऐसा ही है, अहिल्या ऐसी ही है, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। अगर अहिल्या का मुकाबला कर सकते होते तो आज अहिल्या के ऊपर, अहिल्या देवी के ऊपर कोई सीरियल नहीं बनता, हिस्ट्री में उनका नाम नहीं होता। जब कोई एक ही करेक्टर होता है जो मशहूर होता है, जो बहुत कुछ कर जाता है, फिर उसके साथ के जो लोग हैं वो भी मशहूर होते हैं। ये मैंने अपनी वीडियोस में भी बहुत बार कहा है। इसीलिए अहिल्या देवी की आज जय जयकार है, लोग उनको मानते हैं, उनसे सीखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Gulshan ji thank you so much आपके comment के लिए। महेश कुमार जी का comment पढ़ते हैं, लिखते हैं अहिल्या हर कठिनाइयों पर कुछ सकारात्मक सोच लेकर आती है और कठिनाइयों को दूर करने की कोशिश करती है और कठिनाइयों को अपने ऊपर हावी होने से रोकती है। अपने उद्देश्य की पूर्ति हेतु वो सच्चे मन और भगवान शिव जी को प्रार्थना करके अपने साथ भगवान को भी जोड़कर ही कार्य करती है। जिस कार्य में सच्चा मन और भगवान जुड़ जाएं वो कार्य जरूर सफल होता है। करेक्ट है। और ये महेश कुमार जी, इस सोच से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। पहले तो अपना हार्ट क्लियर रखना, हार्ट में किसी के लिए हेट या ऐसे चीजों को नहीं लाना, क्योंकि एक्चुअली आप किसी के लिए भी हेट करते हो, पॉल्यूट तो आपका हार्ट ही होता है। अच्छी बातें हार्ट में रखोगे, अच्छी सोच आएगी, वो अहिल्या है। और जो भगवान पे उनका विश्वास है, जो भगवान पे वो अपनी श्रद्धा रखती हैं उसकी तो क्या कहने, क्योंकि वो उसी हिसाब से सोचती हैं, है ना, क्योंकि उनको लगता है कि अगर ह्यूमन बींग्स हैं तो एक ह्यूमन बींग दूसरे को कैसे हर्ट कर सकता है, है ना। तो वो सारी सोचें हैं जो उनको कहती हैं कि कार्य करो, आगे बढ़ो, और भगवान डेफिनेटली जो हम पहले से सुनते आते हैं उनकी सहायता करते हैं जो अपनी करते हैं। ऐसा नहीं कि भगवान हम लोग प्रेयर कर रहे हैं, हम सोचे कि हमारी चाय बन जाए, तो ऐसे नहीं होता है। हम प्रेयर करते हैं तभी हमारी चाय बनती है अच्छी, क्योंकि हम अपने उन्हीं पॉजिटिव एनर्जी के साथ चाय बनाते हैं, है ना। तो ये फर्क होता है आपका जो श्रद्धा भगवान के प्रति है या जो भी आप जिसको भी आप मानते हो, प्रेयर करते हो उसके प्रति है। तो डेफिनेटली अहिल्या देवी ने बहुत कुछ सिखाया है हमें, जिसमें से एक चीज जो आपने ये लिखी है। Thank you Mahesh ji. अगला comment है सरिता सुराना का, लिखती हैं जिस इंसान की अपनी अकल काम नहीं करती और जो हर किसी के झांसे में आ जाता है वो सफल कैसे होगा। और देखा जाए तो इसमें सबसे बड़ा हाथ गौतमा का है। वो खंडेराव को हमेशा अहिल्या के खिलाफ भड़काती रहती है। उसे शुरू से ही ये नहीं पसंद कि अहिल्या कोई अच्छा काम करे और उसकी वाहवाही हो, वो तो सिर्फ अपने बेटे की जय जयकार चाहती है। तो सरिता जी यही तो बात है, यही तो मल्हार सरकार ने इस बार ये कह दिया कि उनके कान थक गए हैं ये बात सुनते सुनते, और मैंने भी अपनी वीडियो में कहा है क्योंकि वही बात बार बार करती हैं। और डेफिनेटली जब खंडेराव अहिल्या की तारीफ करते हैं और राजकाज की बात करते हैं कि अहिल्या संभाल लेगी, तो गौतमा को अच्छा नहीं लगता है। मैं तो यही समझती हूँ कि जैसे अभी ये जो मुहिम से वापस आए खंडेराव, उसके बाद जो आ, उन्होंने आ, जो भी दिन बिताए उसमें कितना सारा कुछ गौतमा ने कहा, अपने राजकाज को संभालो, रोज दरबार जाया करो, ऐसा हो करो वैसा करो, वो सब चीजें गौतमा ने कही खंडेराव से। तो ये सारी चीजें मिला के रिजल्ट क्या निकलता है कि जो बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं एक दूसरे से वो इतनी देर बाद मिले हैं, मगर उनके मन में एक दूसरे के प्रति थोड़ी सी हिचकिचाहट पैदा हो गई है, थोड़ी सी दूरी पैदा हो गई है बिकॉज ऑफ दीज लेडीज, जिसमें गौतमा भी शामिल है। तो डेफिनेटली आपकी बात सही है और ये बात हम बहुत बार कर चुके हैं। और thank you so much Sarita ji. तो दोस्तों ये थे हमारे आज की वीडियो के कमेंट्स। तो आप भी अपनी राय इस comment सेक्शन में दे सकते हैं। comment सेक्शन पूरी तरह से खुला है आपके लिए। और अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जो आपको सीरियल में नहीं पसंद आ रही है वो भी आप comment सेक्शन में दे सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि उस चीज़ को हमारी जो टीम है वो क्रिएटिव टीम तक पहुंचा सके, ताकि उन तक भी आपकी आवाज़ पहुंचे, जैसे कि हम पहले भी करते आए हैं। तो ये था हमारा दोस्तों इस वीडियो में कहना। बाकी आप लोग खुश रहिए और गुस्सा मत कीजिए। <laughs> गुस्सा बहुत हानिकारक है, चाहे किसी पे भी हो, और नुकसान अपना ही होता है। तो यही मेरा कहना है अपने व्यूअर्स से, उनकी अच्छी हेल्थ के लिए मैं प्रे करूंगी। एंड देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.